विशाखा शादी के सप्ताह भर के बाद ही अपने पति विशाल के साथ दिल्ली चली गई थी। उसकी ससुराल लखनऊ में थी। ससुराल में उसके जेठ जिठानी और सास थी। उसकी दादी सास आनंदी जी गोरखपुर में अपने बड़े बेटे के पास रहती थी और कभी कभी वह लखनऊ भी चली आया करती थी। विशाखा के ससुर जी अब इस दुनिया में नहीं थे तो उसकी सास केतकी जी ने ही पूरा घर संभाला हुआ था। उनकी मर्ज़ी के बिना घर में एक पत्ता तक नहीं हिलता था। उसकी जेठानी तनु तो सास के नाम से ही थर थर कांपने लगती थी, लेकिन एक सप्ताह में विशाखा को यह सारी बातें कुछ खास पता नहीं चल पाई। छह महीने के बाद विशाल का ट्रांसफ़र लखनऊ हो गया। वह बड़ा खुश हुआ कि अब उसे माँ और भैया भाभी के साथ रहने के लिए मिलेगा। जब विशाखा अपने पति के साथ घर पहुँची तो वहाँ पर उसकी दादी सास आनंदी जी भी आई हुई थी। लेकिन इस बार विशाखा को घर का माहौल कुछ बदला हुआ सा लग रहा था, क्योंकि पहले तो इतने सारे मेहमानों के बीच में उसे कुछ पता ही नहीं चल पाया था। लेकिन इस बार उसे पता चल रहा था कि उसकी सास का स्वभाव कितना कठोर है। खैर, वह लोग दोपहर में पहुँचे थे तो दोपहर का खाना खाने का समय हो रहा था। विशाखा की जेठानी तनु ने लंच तैयार कर लिया था। विशाखा और विशाल अपने कमरे में नहाने धोने के लिए चले गए। विशाल पहले नहा कर आया तो विशाल और उसके भैया ने साथ बैठकर खाना खा लिया। केतकी जी और उनकी सास आनंदी जी तो पहले ही खाना खा चुकी थी। जब विशाखा नहा धोकर बाहर आई तो वह भी अपने और जेठानी के लिए एक साथ दो थालियों में खाना निकालने लगी। तभी उसकी सास उसके सामने आकर खड़ी हो गई। तनु भी खाना खाने के लिए बैठ चुकी थी। केतकी जी ने विशाखा की ओर एक थाली बढ़ाते हुए कहा, अरे छोटी बहू, तुम्हें अलग से थाली में खाना नहीं मिलेगा। तुम अपने पति की जूठी थाली में ही खाना खाओ। वह देखो, बड़ी बहू कैसे अपने पति की थाली में खाना परोस रही है। वैसे भी बहुओं के हिस्से में कुछ ना कुछ खाना कम पड़ ही जाता है तो पतियों का जूठा बचा रहता है तो वह बेकार भी नहीं होता है और बहू का पेट भी भर जाता है। विशाखा हैरानी से बोली, मम्मी जी, ये तो गलत है ना, घर के मर्दों को खाना छोड़ना ही नहीं चाहिए, वो अपनी थाली में उतना ही खाना ले जितना कि खा सके। अब देखिए, मेरे पति विशाल की थाली में तो अन्न का एक दाना भी नहीं है, फिर मैं जूठी थाली में खाना क्यों खाऊं? मुझे तो गर्मा गर्म खाना अलग से साफ़ सुथरी थाली में परोस कर खाना ही पसंद है। अब यहाँ तो रोटी भी ठंडी हो गई है, कम से कम थाली तो साफ़ सुथरी हो। सास गुस्से में बोली, देखो बहू, अभी अभी तो तुम आई हो, इतना ज़्यादा ज़ुबान लड़ाने की ज़रूरत नहीं है तुम्हें। बहू, तुम्हें गर्म रोटी या भरप्लेट खाना नहीं मिलेगा, हमारे घर में बहुओं को बचा खुचा जूठा ही खाने को मिलता है। तनु के पति की जूठी और आधी अधूरी प्लेट में तीन चार चने के दाने, छोले के सूखे रस में लिपटे हुए थोड़े से चावल, चिप्स के बचे कुचे टुकड़े और कुतरे हुए प्याज पड़े थे। तनु आराम से वो खाना खाने लगी। हालाँकि विशाखा के पति ने अपनी प्लेट में जूठन तो नहीं छोड़ी थी, फिर भी विशाखा को उसी जूठी प्लेट में खाना खाते हुए बहुत अजीब सा लग रहा था। इसलिए उसने सास के कहने के बावजूद अपने लिए और तनु के लिए अलग से दो साफ़ सुथरी थाली ली और दोनों थालियों में अच्छे से खाना परोसने लगी। खाना भले ही थोड़ा कम था, लेकिन फिर भी वो कम से कम जूठा नहीं था। उसने तनु के आगे से वह जूठी थाली हटाते हुए कहा, दीदी, आज के बाद से इस घर की बहुएँ भी भर पेट और गर्म खाना ही खाएँगी।
कभी मैं आपको गर्म रोटी खिलाऊँगी और कभी आप मुझे। कम से कम मैं तो ऐसे जूठन नहीं खा सकती। पति पत्नी दोनों एक साथ बैठकर एक ही थाली में खाना खाएँ तो प्यार बढ़ता है, ये बात मैं मानती हूँ। लेकिन यह कहाँ का नियम है कि इस तरह बिगड़ी हुई थाली में खाना खाया जाए? या तो अगली बार से हम दोनों अपने अपने पतियों की थाली में एक साथ ही बैठकर खाना खाएँगी, वरना हम अपनी थाली अलग से लगाएँगी। केतकी जी पीछे ही सोफे पर बैठकर टीवी देख रही थी। केतकी जी के कान खड़े हो गए और वह वहीं से गुस्से में चिल्लाई, छोटी बहू, तुम अभी इस परिवार में नई नई आई हो, अपने नए नियम बनाने की कोशिश मत करो। तभी आनंदी जी भी हॉल में आ गई। सारा मामला जानने के बाद उन्होंने केतकी जी से कहा, बहू, यह कौन सा नया नियम बना दिया तुमने और मुझे इस नियम के बारे में क्यों नहीं बताया गया? पहले तो ऐसा कोई नियम नहीं था, तुम तो अपने पति की जूठी थाली में कभी खाना नहीं खाती थी, तो फिर घर की नई बहुओं के लिए ऐसे नियम क्यों हैं? फिर तनु की ओर देखते हुए बोली, और बड़ी बहू, तुम्हें पति की जूठन खाने से कोई प्रॉब्लम नहीं है क्या? तनु ने सिर झुका लिया तो आनंदी जी उसे समझाते हुए बोली, देखो बहू, अपने लिए खुद ही आवाज उठानी पड़ती है, जैसे कि छोटी बहू ने आवाज उठाई है। ये भी मन मारकर ऐसे ही गलत बातों पर समझौते करती चली जाएगी तो फिर खुद के लिए कभी नहीं बोल पाएगी। तुम लोग घर की बहुएं हो, आने वाली पीढ़ी को जन्म देना है तुम्हें, तुम्हारा शरीर भी मजबूत होना बहुत जरूरी है। इसलिए आगे से पति की जूठी थाली में आधा अधूरा बचा हुआ खाना खाने की जरूरत नहीं है, बल्कि तुम लोग भी अपने खाने पीने को स्वाद लेकर खाया करो और खाने पीने के मामले में जिस तरह घर के बाकी सदस्यों का ध्यान रखती हो उसी तरह अपने लिए भी पौष्टिक भोजन निकाल कर खाया करो। तनु तो खैर शुरुआत से ही सास के दबाव में थी तो कभी खुद के लिए आवाज नहीं उठा पाई, लेकिन आज देवरानी के कारण ही सही उसे भी बढ़िया खाना खाने को मिलने वाला था। अब तनु और विशाखा दोनों मिलकर थोड़ा ज्यादा मात्रा में खाना बना लिया करती थी ताकि उन्हें भी खाना कम न पड़े। सास ने भी विशाखा का विरोध देखकर रसोई के मामले में ज्यादा दखल देना बंद कर दिया था, क्योंकि उन्हें उनका भविष्य दिखाई देने लगा था कि अगर आज मैं इनके खाने पीने के ऊपर रोक टोक लगाऊँगी और कल को भविष्य में मुझे कोई समस्या हो गई तो फिर मेरा खाना पीना भी मुहाल हो जाएगा, क्योंकि आगे चलकर वैसे भी सब कुछ बहुओं के हाथ में ही जाने वाला है। इसलिए अब उन्होंने अपने स्वभाव में नरमी लानी शुरू कर दी थी। दोस्तों, खाने पीने के मामले में परिवार के प्रत्येक सदस्य को स्वास्थ्य और स्वाद दोनों का ध्यान रखना चाहिए। बहुत से घरों में देखा जाता है कि औरतों के खान पान पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया जाता है और औरतें भी खुद के बारे में नहीं सोचती है। यदि औरतें खुद के लिए खुद ही नहीं सोचेंगी तो फिर उनका ध्यान और कौन रखेगा। इसलिए जहां ऐसा लगे कि खुद के खाने पीने पर बात आ रही है वहां खुद के लिए जरूर बोलना चाहिए। तो आप बताइए, क्या आपके घर में औरतों के खाने पीने का ध्यान रखा जाता है? कमेंट करके जरूर बताइएगा। और एक कहानी और सुन लीजिए। दूसरी कहानी का नाम है बेटी का छिपा हुआ दुख और माँ की गलतफहमी। अनन्या उदास मन से रसोई में अपनी माँ के लिए चाय बना रही थी। आजकल उसे कुछ भी अच्छा नहीं लगता था। हालांकि ससुराल में उसे सास ससुर का भरपूर प्यार मिलता था, पति भी हर कदम पर उसका साथ देता था। तभी तो आज जब उसकी माँ देवयानी जी जिंदगी के इतने मुश्किल दौर से गुजर रही थी, तब उसके ससुराल के सभी लोग उनके साथ खड़े थे। अनन्या के पिता राम प्रकाश जी का चार महीने पहले ही स्वर्गवास हुआ था। तब से अनन्या मानो आंतरिक खुशी क्या होती है वो भूल ही गई थी। बावन साल की उम्र में उसके पिता इस दुनिया से चले गए थे। उसने तो अभी माता पिता को लेकर बहुत सारे सपने देखे थे।
कि वह अपने माता पिता को जगह जगह घुमाने के लिए जाएगी और उसके लिए वह अपनी सैलरी से रुपए इकट्ठा भी कर रही थी। लेकिन उस रात जब माँ का फ़ोन आया कि पिताजी इस दुनिया में नहीं रहे तो उसके सारे सपने एक पल में ही टूट कर चकनाचूर हो चुके थे। वह अपने पिता से बहुत प्यार करती थी और माँ के भी काफ़ी करीब थी। पिता के गुजरने के बाद जब वो मायके पहुँची और उसने अपनी माँ का करुण विलाप देखा तो वह भी माँ से लिपट कर फूट फूट कर रो पड़ी। दोनों माँ बेटी रात भर सिसकती रही। सुबह तक माँ की हालत बहुत बिगड़ चुकी थी और उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ा था। अनन्या परछाई की तरह माँ के साथ लगी हुई थी, लेकिन अब वह माँ के सामने आँसू नहीं बहाती थी। उसने खुद को भीतर से मज़बूत बना लिया था ताकि वह अपनी माँ को संभाल सके। लेकिन जब उसकी माँ देवयानी जी ने देखा कि बेटी के चेहरे पर तो दुख के कोई चिन्ह दिखाई नहीं देते हैं तो उन्हें बड़ा आश्चर्य हुआ। पिता की तेरहवीं होते ही ताऊ जी के बेटे ने संपत्ति के लिए उधम मचा दिया। अनन्या अपने माता पिता की इकलौती बेटी थी। उनका कोई बेटा नहीं था तो ताऊ जी के बेटे चाहते थे कि सारी संपत्ति उन्हें मिल जाए। इस समय ना तो अनन्या इन सारी परिस्थितियों को संभाल सकती थी और ना देवयानी जी होश में थी। तो अनन्या अपनी माँ को लेकर अपने ससुराल चली आई ताकि वो उनका ठीक से ध्यान रख सके। वैसे भी पिता का साथ तो छूट ही गया था तो वह माँ को अब अकेले बिल्कुल भी नहीं छोड़ना चाहती थी। लेकिन देवयानी जी को बेटी का यह मज़बूत रूप कुछ हजम नहीं हो रहा था और वह सोच रही थी कि इसके पापा इसे कितना प्यार करते थे और उनके इस दुनिया से जाने का तो इसे कुछ दुखी नहीं है। लेकिन अनन्या रात को पति के सोने के बाद देर रात तक छिप छिप कर रोती थी। उसका तकिया ही उसकी सिसकियों की गवाही दे सकता था। वो अपने दिल के दर्द को एक डायरी में भी उतारा करती थी। वह अपने ससुराल वालों को भी दुखी नहीं करना चाहती थी, इसलिए उनके सामने भी अपना दुख प्रकट नहीं करती थी। बाकी सब लोगों को तो सब कुछ सामान्य ही लग रहा था, लेकिन देवयानी जी हैरान थी और बहुत दुखी भी थी कि बेटी इतनी जल्दी पिता के जाने के गम से कैसे उबर गई। अनन्या अपनी माँ का ध्यान रखने की हर संभव कोशिश करती थी, उनकी खुशी के लिए सब कुछ करती थी। लेकिन देवयानी जी ने मानो एक मौन साध लिया था। अब उन्हें बेटी का प्रेम बस एक दिखावा लगता था और वह सोचती थी कि अगर मैं भी इस दुनिया से चली जाऊँ तो यह एक दिन रोएगी और बस फिर अपने घर परिवार में मगन हो जाएगी। माता पिता की इसे पड़ी ही कहाँ है। लेकिन वो ये असलियत नहीं जानती थी कि अनन्या हर रोज अपने पिता को याद करके अकेले में रोती थी। एक दिन देवयानी जी बेटी के कमरे में अपना चश्मा ढूँढने के लिए गई। दोपहर में अनन्या ने उन्हें अपने कमरे में बिठाकर ही खाना खिलाया था। उसी समय उनका चश्मा वहाँ छूट गया था। वह चश्मा उठाने लगी तो उनकी नज़र अनन्या की एक पुरानी डायरी पर पड़ी, जो वह मायके में भी अपने साथ रखती थी। उसमें वह अपने मम्मी पापा के बारे में प्यारी प्यारी बातें लिखा करती थी। वह डायरी देखते ही देवयानी जी के चेहरे पर क्रोध के भाव उभर आए कि वह प्रेम बस डायरी तक ही सीमित था। उन्होंने ऐसे ही उस डायरी को अलमारी के ऊपर से उतारा और उसके पन्ने पलटने लगी। अनन्या के बचपन की यादें ताज़ा होने लगी। बचपन में ही उन्होंने उसकी वो डायरी पढ़ी थी। उन्होंने उत्सुकतावश डायरी का लिखा हुआ ताज़ा तरीन पन्ना पलटा कि आखिर अब अनन्या इस डायरी में क्या लिखती है। उस डायरी में लिखा हुआ था, पापा, आपके जाने के बाद बहुत अकेलापन महसूस होता है।
ताऊ जी के बेटे ने जीना हराम कर रखा है और माँ भी बहुत दुखी रहती है। ऐसा लगता है जैसे आप तो चले गए और साथ में माँ का प्यार भी लेकर चले गए। माँ भी अब मुझसे पहले की तरह बातें नहीं करती है, ना ही प्यार दुलार करती है। मैं जानती हूँ कि वो बहुत दुखी है, इसलिए ऐसा करती है। मैं कोशिश करूँगी कि वह फिर से जीना शुरू करे, अपने लिए ना सही, मेरे लिए ही सही। मैं अपने दिल का सारा दर्द इस डायरी पर ही उतारती हूँ, क्योंकि अगर मैं माँ के सामने कमज़ोर पड़ जाऊँगी तो वह और भी टूट जाएगी। अगर मैं अपने ससुराल वालों के सामने आँसू बहाऊँगी तो वह लोग भी दुखी हो जाएँगे। मम्मी जी को भी बीपी की प्रॉब्लम है और माँ को भी डायबिटीज़ है। ऐसे समय में अगर मैं ही टूट जाऊँगी तो इन लोगों का ध्यान कौन रखेगा? आप तो चले गए, लेकिन अब सारे फ़र्ज़ मुझे और मेरे पति को ही मिलकर निभाने हैं ना। इसलिए सबकी खुशी के लिए मैं भी मज़बूत होकर अपना फ़र्ज़ निभा रही हूँ। मैं किसी के सामने आँसू बहाकर किसी को परेशान नहीं करना चाहती। मेरे हिस्से का दर्द तो मेरे साथ ही जाएगा, बस माँ का प्यार मुझे मिल जाए और मुझे कुछ नहीं चाहिए। डायरी के पन्नों पर आंसुओं की कुछ बूंदें अक्षरों को धुंधला सी कर गई थी, फिर भी उन अस्पष्ट शब्दों के भाव और बेटी की अनकही पीड़ा उन्हें गहरे तक भेद गई थी। देवयानी जी का गला भी भर आया था, उनकी आँखों के कोर से भी पानी टपकने लगा था। डायरी में आगे लिखा हुआ था, पापा, आप तो मेरी आँखों में आँसू नहीं आने देते थे, हमेशा मेरी खुशी का ख्याल रखते थे, मगर आज आपने धोखा दे दिया ना। देखिए आज आपकी लाडो कितना रो रही है, अब क्यों नहीं आते मेरे आँसू पोंछने? अब हर हँसी के पीछे एक दर्द होगा, अब हर एक सांस एक कर्ज होगा। तूने सिर्फ़ जीवन ही नहीं दिया, बल्कि जीना भी सिखाया, हर मुसीबत से लड़ना भी सिखाया। आज जब कहीं नहीं तेरा वो साया, तब तेरे होने का मोल समझ आया। तू मुझे परेशान होता कभी देख न पाया, फिर आज तूने दूर जाकर क्यों इतना रुलाया? माँ ने पन्ना पलटा, आगे लिखा था, तुम लौट आओ ना, फिर चाहे अपनी बेल्ट दिखाकर डरा लेना, फिर चाहे अगले ही पल मुझे गोदी में उठा लेना। कहने को बहुत कुछ बाकी रह गया, मुझे फिर से उंगली पकड़कर रास्ता पार करा दो ना। मैं जानबूझकर गलती करूँगी, तुम भले ही थप्पड़ लगा लेना। पापा तुम लौट आओ ना। रात के अकेलेपन में सिसकती हूँ, इन छुपे हुए आंसुओं को समझते क्यों नहीं? तुम्हारे बिना सब नोचने को तैयार खड़े, आज भी आकर बचा लो ना। पापा तुम लौट आओ ना, प्लीज़ पापा तुम लौट आओ ना। तीसरे पन्ने पर तो जैसे सारे जहाँ का दर्द निकाल कर रख दिया गया था। वो मिलना भी कोई मिलना था। तुम कुछ ऐसे लेटे थे, न जागे थे न सोते थे, लगता था जैसे रूठे थे। हर बार हमारे मिलने पर खुशनुमा मिलाप था, आज तो सब रोते थे, हर तरफ़ एक विलाप था। वो मिलना भी कोई मिलना था। हम मिल लिए बस कहने को, इस अंतिम दर्शन के लिए, फिर कभी न मिलने को।
डायरी के सारे पन्ने एक बार फिर से आंसुओं से भीग रहे थे, मगर इस बार वो आँसू देवयानी जी के थे। उन्होंने अपने आँसू पोछे और चल पड़ी अपनी बेटी को मम्मी और पापा दोनों के हिस्से का प्यार देने। इतने दिनों से वो समझ रही थी कि अनन्या को पिता के जाने का दुख ही नहीं है, मगर आज उन्हें समझ आया था कि बेटी उन्हें संभालने के लिए ही मज़बूत बने रहने का दिखावा करती है। वो अनन्या के पास गई तो वो रसोई में उनके लिए ही चाय बना रही थी। बेटी को देखकर और उसके दर्द का अंदाज़ा लगाकर उनका मन भर आया। उन्होंने उसे गले से लगा लिया और माथे पर हाथ फेरकर बहुत दिनों के बाद बहुत सारा प्यार दुलार दिया। फिर आगे बढ़कर बेटी के माथे को चूम लिया। इतने दिनों के बाद इस प्रेम भरे स्पर्श से अनन्या सिहर उठी। पिता के जाने का दर्द तो था ही, लेकिन माँ ने भी उसे प्यार दुलार देना बंद कर दिया था। ये बात उसे बहुत चुभती थी, लेकिन आज ऐसा लग रहा था जैसे उसकी माँ का प्रेम उसके जीवन में वापस लौट आया हो। तो दोस्तों, कहानी अच्छी लगी या नहीं लगी, आज यह तो नहीं पूछूँगी। फ़िलहाल मेरी आँखें तो नम है, क्या आपकी आँखों में भी आँसू है? आज मैं आप सभी से बस इतना ही कहना चाहूँगी कि आप अपने मम्मी पापा के लिए कमेंट में ढेर सारा प्यार ज़रूर लिखिए और मेरी लिखी हुई और नई कहानियों के लिए Katha Sanchay चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।